हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने परिवार Rojgar with Ankit में। मैं हूं रंजन राज। उम्मीद करता हूं आप सभी बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे और आपकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी। अब देखिए, यहां पर आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Engine Cooling System के बारे में। जल्दी से आप लोग जुड़ जाइए, जल्दी से आप लोग जुड़ जाइए। अखिलेश, राकेश, बलवान, सुनील, ठीक है, हिमांशु, धनकर, सुमित, ठीक है, जल्दी से आप लोग जुड़ जाइए। राजेश, तो जल्दी से आप लोग जुड़ जाइए, तब हम अपने क्लास को शुरू करते हैं। क्योंकि देखिए ऐसा टॉपिक है, मैं आपको कई बार बता चुका हूं कि शुरू से अगर आप चीज़ों को देखेंगे, शुरू से चीज़ों को समझेंगे, तभी चीज़ें ज़्यादा समझ में आएंगी। ठीक है, नमस्कार सभी को, राम राम, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल सभी को। ठीक है, जल्दी से आप लोग जुड़ जाइए, एक बार क्लास को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ कि भाई क्लास शुरू हो चुकी है, जल्दी से आप लोग आ जाओ क्लास में। ठीक है, गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग। चलिए, दीपक, ब्रजपाल, उपदेश, राकेश, महेंद्र, रिजवान, सुमित, दीपक, सोहन, राणा, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। चलिए, गुड इवनिंग सभी को। चलिए अब हम लोग अपनी क्लास को शुरू करते हैं। जो आज से हमारा टॉपिक है, जो हम लोग शुरू कर रहे हैं, वो है हमारा engine cooling system. Engine cooling system यानी कि इंजन के हम लोगों ने कई सिस्टम के बारे में पढ़ा, इंजन कैसे काम करता है, इंजन की संरचना क्या होती है, engine intake system, engine exhaust system. अब हम लोग पढ़ेंगे इंजन की कूलिंग कैसे की जाती है, ताकि हमारा इंजन जो ऑपरेटिंग टेम्परेचर है उसका, उस पर सही तरीके से क्या कर सके, ऑपरेट कर सके। ठीक है, ला, इस क्लास के लास्ट में क्वेश्चन करवाना। हाँ, क्वेश्चन का अगर आप लोगों को नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं, क्लास के लास्ट में मैं आपको डेली पाँच छः सात क्वेश्चन कराता ही हूँ, लेकिन संडे को, संडे को वीकली क्वेश्चन मैं करवाता हूँ फिफ्टी क्वेश्चंस। जैसे कि इस वीक में मैंने अगर आपको छः दिन हमारी क्लास चली वीक में, ठीक है, मंडे टू सैटरडे, तो उससे रिलेटेड जो भी टॉपिक्स मैंने आपको पढ़ाए उससे रिलेटेड क्वेश्चन संडे को पचास क्वेश्चन उसमें से आपको कराए जाएंगे। तो संडे को भी हमारी क्लास होगी कल सात बजे, और जहां पर जो भी हमने वीक में पढ़ा वहां से पचास क्वेश्चन सिलेक्टेड क्वेश्चन मैं आपको लेके आऊंगा। तो क्वेश्चन के लिए आप परेशान मत होइए। सर क्लास प्लेलिस्ट में सेव नहीं है, बिल्कुल सेव है, नई प्लेलिस्ट है, delhi police driver technical classes, इस नाम से आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहाँ पे अभी आपको क्लास मिल जाएगी। लगभग हमारे दस ग्यारह लेक्चर हो चुके हैं। कितने दिन में हो जाएगा कोर्स, कितने दिन में हो जाएगा कोर्स? भाई बहुत जल्दी करवा दूंगा। जितना आपको उम्मीद होगी कि कितने दिन में कोर्स खत्म होगा, उससे पहले मैं आपको कोर्स को समाप्त करवा दूंगा, परेशान ना होइए आप। ठीक है, आपका क्लास प्लेलिस्ट में नहीं मिलता है तो मैंने आपको बताया पुराना अगर प्लेलिस्ट होगा तो वहाँ पे नहीं, न्यू प्लेलिस्ट बना है delhi police driver technical class इस नाम से, वहाँ पे जाओ, जाके आप चेक करेंगे तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा। चलिए, काफ़ी ज़्यादा लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे Engine Cooling System के बारे में। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है, सबसे पहले यहाँ पे पॉइंट लगा के लिखेंगे, जब पॉइंट लगा के लिखेंगे, जब ईंधन का दहन, जब ईंधन का दहन किसमें होता है? Combustion chamber, combustion chamber, combustion chamber में होता है, ठीक है, कंबस्टन चैम्बर में होता है, उस समय, उस समय सिलेंडर के अंदर, उस समय सिलेंडर के अंदर क्या होता है? तापमान, तापमान 2200 से 2500 डिग्री सेंटीग्रेड पहुँच जाता है, पहुँच जाता है। यानी कि जब हमारा संपीड़न स्ट्रोक के अंत में ईंधन जलता है, चाहे वो पेट्रोल हो चाहे डीजल हो, सर चाहे चाहे वो पेट्रोल हो चाहे डीजल हो, तो वहां पे क्या होता है, तापमान कितना पहुंच जाता है भैया, तापमान कितना पहुंच जाता है, 2200 से 2500 डिग्री सेंटीग्रेड पहुंच जाता है। और अगर मैं आपसे बताऊं एक जानकारी के लिए, तो जो लोहे का गलनांक होता है, लोहे का गलनांक यानी कि मेल्टिंग पॉइंट, इंग्लिश वाले लिख लेंगे, गलनांक को इंग्लिश में बोलते हैं मेल्टिंग पॉइंट। गलनांक होता है कितना, पंद्रह सौ उनतालीस डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। और मैंने आपको जो मटेरियल बताए हैं पहले दूसरे लेक्चर में, वो मैंने आपको क्या बताया है, सिलेंडर किसका बना होता है भैया, सिलेंडर किसका होता है, ठीक है, सिलेंडर या सिलेंडर ब्लॉक किसका बना होता है, कास्ट आयरन का, यानी कि ढलवा लोहा का, ठीक है। सिलेंडर हेड किसका बना होता है, सिलेंडर हेड किसका बना होता है, सिलेंडर हेड बना होता है एलॉय कास्ट आयरन का, एलॉय कास्ट आयरन का। मैं आपसे पूछूं पिस्टन किसका बना होता है, तो पिस्टन भी कास्ट आयरन का। मैं आपसे कहूं पिस्टन रिंग किसका बना होता है, पिस्टन रिंग किसका बना होता है, तो ये भी बना होता है कास्ट आयरन या स्टील का, ठीक है। बाकी चीज मैं लिख नहीं रहा हूं, आपको बता दे रहा हूं। हमारा जो कनेक्टिंग रॉड है वो किसका बना होता है, जो हमारा कनेक्टिंग रॉड है वो किसका बना होता है, कनेक्टिंग रॉड हमारा बना होता है फोर्ज्ड स्टील का। कनेक्टिंग रॉड किसका बना होगा, फोर्ज्ड स्टील का। इसी तरीके से हमारा जो क्रैंक शाफ्ट बना होगा वो भी फोर्ज्ड स्टील का बना होगा। यानी कि देखिए यहाँ पे क्या है, मैंने आपको बताया कि जो हमारा लोहे का गलनांक है कितना है, पंद्रह सौ उनतालीस, और यहाँ पे आयरन है, कास्ट आयरन है, ठीक है। मान लीजिए कास्ट आयरन में आपने क्या कर दी, कुछ मिश्र धातुएं मिला दी, यानी कि कुछ और, जैसे कि कैडमियम हो गया, निकिल हो गया, मैग्नीज हो गया, ये सारी धातुएं मिलाने के बाद भी जो इसका गलनांक होगा कितना बढ़ जाएगा, 200, 400, 600 बढ़ जाएगा। लेकिन फिर भी इंजन में तापमान जो जनरेट होता है वो कितना होता है, 2200 से 2500 डिग्री सेंटीग्रेड। तो अगर आप इस तापमान को बाहर नहीं निकालोगे या अच्छा कूलिंग सिस्टम प्रयोग नहीं करोगे तो ये जितने भी सभी पार्ट्स हैं, सिलेंडर है, ये सभी क्या हो जाएंगे, पिघल, पिघल जाएंगे और आपस में क्या होंगे, मेल्ट होके एक दूसरे से चिपक जाएंगे। तो यही होता है कूलिंग सिस्टम, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, जो हमारे इंजन के पार्ट्स हैं उसको ठंडा करने का काम करते हैं। क्रैंक और कैम शाफ्ट भी फोर्ज स्टील के बने होते हैं। जी बिल्कुल ठीक है। चलिए चलिए अब आगे हम लोग यहाँ पे देखते हैं, आगे हम लोग यहाँ पे देखते हैं जो पॉइंट है उसको देखते हैं। यहाँ पे इस जो पॉइंट्स हैं इसको लिख लीजिए, ये अपने नोट्स में आप लिख लीजिए कि अंतर्दहन इंजन में ईंधन का दहन इंजन सिलेंडर में होता है, जिसके फलस्वरूप उच्च दाब तथा उच्च ताप उत्पन्न होता है। फ्लू गैसों का तापमान, फ्लू गैसें यानी कि जो गैसें बनती हैं हमारी ईंधन के जलने के बाद, फ्लू गैसों का तापमान 2200 से 2500 डिग्री सेंटीग्रेड, 2200 से 2500 डिग्री सेंटीग्रेड जाता है, जो सिलेंडर, पिस्टन, सिलेंडर हेड आदि के मटेरियल तापमान सहन करने की सामर्थ्य से कहीं अधिक होता है। इसलिए इंजन में एक प्रभावकारी शीतलन सिस्टम होना चाहिए, जिससे पार्ट्स को क्या हो किया जा सके, डैमेज होने से रोका जा सके, जिससे पार्ट्स को क्या किया, किया जा सके, डैमेज होने से रोका जा सके। हिंदी की क्लासेस नहीं हो रही पेड वरदान टू पॉइंट में, भाई ये वरदान बैच नहीं है, ये है राही बैच, ठीक है। तो आप टेक्निकल टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं, जो हमारा कॉलिंग नंबर है उससे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब आगे हम लोग बढ़ते हैं, आगे की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे सिलेंडर से हेडिंग आप डालेंगे, हेडिंग यहाँ पे डालेंगे सिलेंडर से, सिलेंडर से उष्मा का, उष्मा का निष्कासन, सिलेंडर से उष्मा का निष्कासन। यानी कि जब सिलेंडर से हम लोग क्या करते हैं, कूलिंग सिस्टम में क्या करेंगे भैया, सिलेंडर से जो हमारी हीट है उसको क्या करेंगे, बाहर निकालेंगे। तो कैसे निकालते हैं ये थोड़ा सा समझ लीजिए, इसमें एक फार्मूला है उसको याद रखना है, बाकी चीज़ें आप याद ना भी रखें तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर टी वन क्या है, यहाँ पे टी वन क्या है, टी वन है फ्लू गैसेस का तापमान। यहाँ पे आप हल्का सा लिख भी लीजिए, टी वन क्या है, फ्लू, या इसे हिंदी में बोलते हैं दग्ध, दग्ध गैसों का, दग्ध गैसों का तापमान, ठीक है, इधर जो हमारा टी फोर है, टी फोर क्या है, टी फोर है हमारा कूलिंग मीडियम का तापमान, कूलिंग माध्यम यानी कि जो माध्यम कूलिंग कर रहा है, जैसे कि हमारा कूलिंग मीडियम क्या होता है, चाहे एयर हो गया चाहे वाटर हो गया। तो यहाँ पे क्या है, कूलिंग माध्यम का तापमान। ठीक है, अब यहाँ से आप क्या निकालोगे, अगर आप यहाँ से Q1 निकालो, मैं इसको लिखना नहीं है, आप समझ लीजिए बस। Q1 equal to अगर आप निकालोगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, K1 A1, फिर यहाँ से देखिए टी वन, ये है टी टू हमारा, और ये क्या है, ये है हमारा टी वन। तो Q1 अगर निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, K one A one T one minus T two into D T. D T क्या है हमारा, समय है। ये हमारा क्या बन जाएगा, समीकरण एक। इसी तरीके से फिर टी टू से टी थ्री उष्मा का स्थानांतरण होगा और टी थ्री से टी फोर तक उष्मा का स्थानांतरण होगा। ठीक है, तो इसी तरीके से हमारा क्या बन जाएगा, समीकरण दो बन जाएगा और इसी तरीके से हमारा समीकरण तीन बन जाएगा। जो लास्ट में हमको समीकरण मिलेगा जो कि हमारे लिए महत्वपूर्ण है, वो आपको ध्यान रखना है, जो कुल निष्कासित उष्मा की मात्रा होगी। आप यहाँ पे लिख लीजिए, कुल निष्कासित या निकलने वाली उष्मा की मात्रा, कुल निष्कासित उष्मा की मात्रा, उष्मा की मात्रा, उष्मा की मात्रा क्या हो जाएगी, तो आप यहाँ पे लिखेंगे Q equal to K A M, A M क्या है मैं अभी आपको बताऊंगा, T one minus T four into D T. ठीक है, ये फार्मूला आप ध्यान रखिएगा, अगर कठिन प्रश्न पूछेगा तो यहाँ से प्रश्न बन सकता है। ठीक है, यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, वेयर, जहां के क्या है, के है हमारा उष्मा स्थानांतरण, उष्मा स्थानांतरण गुणांक। के क्या है, उष्मा स्थानांतरण गुणांक। ए क्या है, एरिया यानी कि क्षेत्रफल, क्षेत्रफल। और dt क्या है हमारा, यहाँ पे लिख लीजिए, लिख लेंगे dt equal to समय। dt हमारा क्या हो जाएगा भैया, समय हो जाएगा। तो इतना चीजें आपको ध्यान रखनी है कि कैसे जो है उष्मा का स्था-, स्थानांतरण सिलेंडर से कहाँ पे होता है, एटमॉस्फेयर या कूलिंग मीडियम में होता है। इतना समझ में आया? इतना कुछ नहीं आएगा, ड्राइवर मोटर मैकेनिक है। ठीक है भाई, आप मत पढ़, ना पढ़ सक, इसको आप नहीं पढ़ सकते न मत पढ़िए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। जिन लोगों को पढ़ना है उनको मैं यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। चलिए, इतना चीज़ समझ में आ गया। बस आपको, मैंने आपको पहले भी कहा कि इतनी चीज़ें आपको नहीं लिखनी है, ये हल्का सा फिगर बना लीजिएगा और यहाँ पे ये फार्मूला लिख लीजिएगा, ठीक है, यहाँ पे ये फार्मूला लिख लीजिएगा। अब अगले पॉइंट की तरफ हम लोग बढ़ते हैं, अगले पॉइंट की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है हमारा यहाँ पे आप हेडिंग लिखेंगे एक, एक क्रिया चक्र। क्रिया चक्र मैंने आपको बताया था, ऑपरेटिंग साइकिल बताया था। एक क्रिया चक्र के विभिन्न, विभिन्न प्रक्रमों, विभिन्न प्रक्रमों के दौरान, दौरान तापमान, ठीक है, एक क्रिया चक्र के विभिन्न प्रक्रमों के दौरान तापमान। एक स्टूडेंट ने मुझसे पूछा था कि सर आप बता दीजिए कि अगर हमारा सक्शन होगा, सक्शन होगा तो उस समय कितना टेम्परेचर रहेगा, कंप्रेशन, कंप्रेशन होगा, संपीड़न होगा तो उस समय कितना टेम्परेचर रहेगा, फिर जब हमारा दहन होता है तब कितना टेम्परेचर होगा, फिर हमारा एक्सपेंशन में कितना टेम्परेचर होगा, और फिर हमारा जब एग्जॉस्ट होगा तो कितना टेम्परेचर होगा। ठीक है, चलिए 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 यहाँ पे देखिए ये जो टेम्परेचर है ये आपको केल्विन में इधर दिखाया गया। ये हमारा कौन सा एक्सिस होता है भैया, वाई एक्सिस। और यहाँ पे आपका जो टेम्परेचर दिखाया गया है वो केल्विन में है। अगर मैं आपसे पूछूँ तीन सौ तिहत्तर केल्विन, तीन सौ तिहत्तर केल्विन को डिग्री सेंटीग्रेड में बदलिए तो आप क्या करेंगे? ठीक है, इसको किसमें बदलता है, बदलना है डिग्री सेंटीग्रेड में। तो आप क्या करोगे, तीन सौ तिहत्तर माइनस दो सौ तिहत्तर कितना आ जाएगा, सौ डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक है, इसी तरीके से अगर यहाँ पे केल्विन में तापमान है तो आप क्या कर सकते हैं, उसको डिग्री सेंटीग्रेड में, उसको डिग्री सेंटीग्रेड में, नोटिफिकेशन नहीं आ रहा कोई बात नहीं, आप सात बजे यहाँ पर आ जाया करो, बस नोटिफिकेशन जाए ना जाए सात बजे आप देख लिया करो प्लेलिस्ट में, वहाँ पे क्लास लगी होगी। सात बजे हमारी क्लास डेली होती है। ठीक है, नोटिफिकेशन ना भी जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पे देखिए, मान लीजिए सबसे पहले यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, ये जो हमारा हो रहा है ये क्या है, सक्शन। यहाँ पे देखिए चूषण लिखा भी हुआ है, हो सकता है आपको ना दिख रहा हो तो मैं इसको लिख दे रहा हूँ चूषण। ठीक है, अब देखिए जब यहाँ पे जब जली हुई गैसें सिलेंडर से निकली तो उस समय तापमान कितना है, ग्यारह सौ केल्विन से अधिक। यानी कि मैंने आपको पिछले लेक्चर में जब मफलर पढ़ाया था तो वहां पे बताया था कि जब गैसें बाहर निकलती हैं तो उनका तापमान कितना होता है, पाँच सौ पचास से आठ सौ डिग्री सेंटीग्रेड। और जब आप यहाँ पे ग्यारह सौ में से दो सौ तिहत्तर घटाओगे तो तापमान हमारा उसी रेंज में आ जाएगा। दूसरी चीज आप यहाँ पे देखो, देखो जो ब्रिलियंट लड़का होगा उसके लिए ये फिगर बहुत ज्यादा काम का है, और जो ये कहेगा कि ये नहीं आएगा तो उसके लिए किसी काम का नहीं है। देखिए यहाँ पर एक तरफ टेम्परेचर दिया हुआ है, दूसरी तरफ दिया हुआ है क्रैंक कोण डिग्री में, यानी कि क्रैंक शाफ्ट कितने डिग्री घूमा। और मैंने आपको क्या बताया है कि एक स्ट्रोक में जब पिस्टन बीडीसी से टीडीसी या टीडीसी से बीडीसी जाता है तो क्रैंक शाफ्ट हमारा कितना घूमता है भैया, एक सौ अस्सी डिग्री। अब देखिए यहाँ पे पिस्टन क्या था, टॉप डेड सेंटर, टीसी लिखा है तो टॉप डेड सेंटर आप समझ जाओ, टीसी मतलब टॉप सेंटर।
और आप इसको टीडीसी लिखना हो अपनी कॉपी में, तो टीडीसी पर है। जब यहाँ पे देखिए आ रहा है नीचे तो पिस्टन कहाँ पे पहुंचा, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, बीडीसी लिखा हुआ है। पिस्टन कहाँ पहुंचा, सक्शन स्ट्रोक के अंत में पिस्टन कहाँ पहुंचा, बीडीसी पर पहुंचा। और कोण देखिए यहाँ पे 120 है, यहाँ पे 240 है, बीच में क्या होगा 180, बीच में क्या होगा 180। तो चीजें समझ में आ रही हैं कि नहीं, जो चीजें पढ़ाई वो समझ में आ रही हैं। एक फिगर में आपको टीडीसी बीडीसी मिल रहा है, एक फिगर में आपको टेम्परेचर मिल रहा है और इसी में आपको क्रैंक शाफ्ट का कोण भी मिल जा रहा है। फिर इसके बाद हमारा क्या होता है, कंप्रेशन होता है, संपीड़न होता है। संपीड़न के अंत में तापमान देखिए यहाँ पे कितना दिखाया गया है, संपीड़न के अंत में तापमान 600-700 केल्विन दिखाया गया है। और जब आप इसको डिग्री में बदलोगे तो 500 से 600 से 800 डिग्री सेंटीग्रेड में बीच में आएगा। देखिए यहाँ पर रेंज दिखाया गया, ये रेंज यानी कि इतना भी हो सकता है, इतना भी हो सकता है। यहाँ पे देखिए रेंज दिखाया गया है, यानी कि फिक्स नहीं रहता। ऐसा नहीं है कि आप फिक्स कर दो कि 2200 डिग्री सेंटीग्रेड ही रहेगा। तो इसीलिए ये सब क्या चीज़ें दी जाती हैं, रेंज में दी जाती हैं। फिर इसके बाद यहाँ पे क्या होगा, दहन होगा। जब यहाँ पे दहन होगा तो आप देखिए टेम्परेचर 2250 यानी कि 2400 केल्विन के आसपास, यहाँ पर 2400 हो जाएगा, 2400 केल्विन। और फिर यहाँ पे देखिए लगभग लगभग 2600 से 2700 केल्विन के बीच पहुंच जाएगा। फिर जब आप इसको डिग्री सेंटीग्रेड में बदलोगे तो फिर वही 2200 से 2500 डिग्री सेंटीग्रेड आएगा। फिर हमारा क्या होगा, एक्सपेंशन यहाँ से हो जाएगा। एक्सपेंशन के अंत में तापमान देखिए कितना आएगा, यहाँ पर लगभग आएगा 1300 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास। और फिर जब निकास होगा तो यहाँ पर फिर तापमान 1100 केल्विन के आसपास आ जाएगा, जिसको आप डिग्री सेंटीग्रेड में चेंज करोगे तो 600 से 800 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में आएगा। ठीक है, 600 से 800 डिग्री सेंटीग्रेड में आएगा। बहुत अच्छा ग्राफ है भाई, बहुत मेहनत करता हूँ, बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें आपके लिए खोज के लाता हूँ, नहीं तो ये सब थियरी चीज़ें हैं, फिर आपको ख़त्म करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। लेकिन ग्राफ वगैरह लाने का, अब जो एकदम मतलब ड्राइवर वाला बंदा है वो सोचता है कि यार ये नहीं आएगा, लेकिन आप सोचो एक चीज़ से मैं आपको कितनी चीज़ें, यार ग्राफ देख लो, यहाँ से कोड पता चल जाएगा, टेम्परेचर पता चल जाएगा, टीडीसी बीडीसी पता चल जाएगा, और क्या पूछेगा आपसे। लेकिन चीज़ों को एक ही आ, कम समय में रखने के लिए थोड़ा सा ये सब चीज़ें लानी पड़ती हैं। बहुत ही आसान चीज़ें, बस आप समझने का प्रयास करेंगे तो समझ में आ जाएंगी। तो ये टेम्परेचर वाला ग्राफ, ये कोण वाला, ये टीडीसी बीडीसी वाला समझ में आ गया कि नहीं बताइए। ठीक है, ठीक है, बताने के बाद ठीक है मैं साइड हो जा रहा हूँ, साइड हो जा रहा हूँ, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नवनीत दयाल जी बोल रहे हैं गुरुजी बताने के बाद जरा साइड हो, ठीक है, ठीक है, ठीक है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। रीजनिंग क्लास आपको मिल जाएगी, पेड बैच में रीजनिंग क्लास चल रही होगी, वहाँ से आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, स्क्रीनशॉट उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने ले लिया होगा। ठीक है, चलिए चलिए अगले अगले जो टाइप, अगला जो है हमारा टॉपिक है वो है टाइप्स ऑफ कूलिंग सिस्टम। ठीक है, आप हेडिंग डालेंगे कूलिंग सिस्टम के प्रकार, कूलिंग System सिस्टम के प्रकार, ठीक है। इसमें दो तरह के सिस्टम हमारे होते हैं, कौन-कौन से? पहला होता है हमारा air cooling system, air cooling system, ठीक है। इसमें भी क्या होता है फिर दो तरह का होता है, कौन-कौन सा होता है भैया, कौन-कौन सा होता है? तो इसमें होता है, पहला होता है प्राकृतिक, पहला होता है प्राकृतिक यानी कि नेचुरल। दो अगला क्या होता है, कृत्रिम, कृत्रिम, ठीक है, जिसे हम लोग बोलते हैं आर्टिफिशियल, ठीक है। इसे एक नाम से और जानते हैं जिसे हम लोग कहते हैं फोर्स फीड, ठीक है, इसे एक नाम से और जानते हैं जिसे हम लोग कहते हैं force, force feed air cooling system, ठीक है। फिर इसके बाद इधर हमारा आ जाता है, इधर हमारा क्या आ जाता है भैया, water cooling system, water cooling system, ठीक है। इसमें कौन कौन सा होता है, इसमें कौन कौन सा होता है, इसमें तीन तरह का होता है, बेसिकली तो दो ही तरह का होता है, लेकिन कई बुक्स वगैरह में तीन तरह का होता है, तो तीन तरह का आप भी लिख लीजिए यहाँ पर। पहला होता है थर्मोसाइफन, थर्मोसाइफन सिस्टम, सारा कुछ मैं आपको पढ़ाऊंगा, थर्मोसाइफन सिस्टम कैसे काम करता है। अगला है pump, pump water cooling system, pump water cooling system. फिर अगला होता है thermostatic, thermostatic regulator, regulator water cooling system, ठीक है, thermostatic regulator water cooling system. ये होता है हमारा, जिसके बारे में हम लोग को बारी-बारी पढ़ना है। तो जल्दी से आप लोग एक बार स्क्रीनशॉट लीजिए, क्वेश्चन होते हैं इंग्लिश में भी लिखा लिखिए, ठीक है, ठीक है भाई, मैं नेक्स्ट लेक्चर से जो क्वेश्चन लास्ट में कराता हूँ, मैं जो क्वेश्चन, अ, लेक्चर के लास्ट में मैं कराता हूँ, मैं उसको इंग्लिश में भी कन्वर्ट करवा दूंगा, ठीक है। आप लोग परेशान ना होइए, अगली बार से, आज तो हिंदी में ही है, अ, नेक्स्ट, नेक्स्ट टाइम से जो क्वेश्चंस, अ, एग्जाम के लास्ट, वो लेक्चर के लास्ट में मैं कराता हूँ, उसको मैं इंग्लिश में भी कन्वर्ट करवा दूंगा, ठीक है, ठीक है, मैं करवा दूंगा।
सर समझ नहीं आया, दोबारा बताओ ग्राफ। ठीक है, मैं वीडियो लेक्चर के लास्ट में बता दूंगा। अभी हम लोग का ये टॉपिक चल रहा है, पढ़ लेते हैं। लेक्चर के लास्ट में मैं आपको एक बार ग्राफ फिर से बता दूंगा, ठीक है, परेशान मत होइए, सभी सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और फिर हम लोग बढ़ते हैं एयर कूलिंग सिस्टम की तरफ। हेडिंग आप डालेंगे एयर कूलिंग सिस्टम, ठीक है। चलिए हेडिंग डालेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा इसमें देख लीजिए कि ये क्या सिस्टम जो है क्या होता है। यहाँ पे देखिए प्राकृतिक मतलब क्या है, प्राकृतिक जैसे आपका जैसे आपका बाइक में जो सिस्टम होता है उसमें एयर कूलिंग सिस्टम होता है, यानी कि उसको हम हमको अलग से फैन से हवा नहीं देनी पड़ती है, ठीक है। आप ऑलरेडी बाइक लेके चलते हो तो ऑलरेडी प्रकृति से हवा उसमें लगती है, ठीक है, उसमें किसी भी तरह का हम लोग एक्सटर्नल पावर का उपयोग नहीं करते हैं। लेकिन यहाँ पे फोर्स फीड में क्या है, जैसे मान लीजिए कोई हमारा स्टैटिक इंजन है, यानी कि एक जगह जैसे बाइक तो मान लीजिए स्पीड में चल रही है तो उसमें खुद ही हवा आके टकरा रही है, उसकी कूलिंग हो रही है। लेकिन मान लीजिए कहीं स्टेशनरी इंजन किसी कारखाने में या किसी वर्कशॉप में रखा है और उसमें एयर कूलिंग सिस्टम की व्यवस्था नहीं है, तो हम लोग क्या करते हैं, फोर्स का इस्तेमाल करते हैं, यानी फैन की सहायता से उसके ऊपर हवा का फ्लो कराते हैं, आर्टिफिशियल तरीके से हवा का फ्लो कराते हैं, तो उसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, आर्टिफिशियल फोर्स फीड यानी कि कूलिंग सिस्टम। चलिए अब आप लोग हेडिंग डाल लीजिए एयर कूलिंग सिस्टम। इसमें आप पहला पॉइंट लिखेंगे, पहला पॉइंट इसमें लिखेंगे, इस विधि में इस विधि में सिलेंडर से इस विधि में सिलेंडर से हवा का हवा का स्थानांतरण स्थानांतरण सीधे सीधे वायुमंडल में वायुमंडल में किया जाता है, ठीक है। इस विधि में सिलेंडर से, ठीक है, यहाँ पे उष्मा लिख लीजिए, सिलेंडर से उष्मा, सिलेंडर से उष्मा का स्थानांतरण सीधे वायुमंडल में वायुमंडल में किया जाता है, ठीक है, किया जाता है। अगला पॉइंट लिखेंगे, अगला पॉइंट लिखेंगे, इसमें इसमें उष्मा स्थानांतरण उष्मा स्थानांतरण के लिए सतह का सतह का क्षेत्रफल क्षेत्रफल बढ़ाने के लिए, बढ़ाने के लिए, बढ़ाने के लिए सिलेंडर के ऊपर, सिलेंडर के ऊपर बढ़ाने के लिए, बढ़ाने के लिए सिलेंडर एग्जाम्पल देकर बताओ भाई, बताया तो एग्जाम्पल, एयर कूलिंग सिस्टम का एग्जाम्पल है बाइक, जो आप बाइक चलाते हो, ठीक है, स्प्लेंडर हो गया, बजाज हो गया, सब में एयर कूलिंग होता है। अभी मैं आपको फिगर दिखाऊंगा, परेशान मत होइए, थोड़ा सा धैर्य रखिए। इस इसमें इसमें उष्मा स्थानांतरण के लिए सतह का क्षेत्रफल बढ़ाने के लिए सिलेंडर के ऊपर क्या बनाई जाती हैं, पतली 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 पत्तियां बनाई जाती हैं, पत्तियां बनाई जाती हैं, बनाई जाती हैं, जिन्हें हम लोग क्या कहते हैं, ये प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जिन्हें हम लोग फिन्स कहते हैं, जिन्हें फिन्स, फिन्स, ठीक है, ये ये वर्ड ध्यान रखिएगा, बहुत पूछा जाता है, जिन्हें फिन्स कहते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट लिखेंगे, हवा का, हवा का फ्लो बढ़ाने के लिए, बढ़ाने के लिए, बढ़ाने के लिए कभी-कभी, कभी-कभी ब्लोअर का इस्तेमाल करते हैं, ब्लोअर का प्रयोग करते हैं। ये तीन पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और फिर हम लोग अपने, अपने फिन्स और ट्यूब, नहीं भाई fins, air, air cooling system है उसमें फिन्स, वाटर कूलिंग सिस्टम में रेडिएटर में ट्यूब, यहाँ पे ट्यूब का कोई वो नहीं है, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे फिन्स ही होता है, ट्यूब का यहाँ से कोई नहीं है। स्टील का फिन्स, स्टील का हो सकता है वो, बस किसी भी मेटल का हो सकता है, एल्यूमिनियम का भी हो सकता है, बस सतह का क्षेत्रफल बढ़ना चाहिए। कैसे बढ़ना चाहिए ये मैं आपको बताऊंगा, लाइनर कितने टाइप का होता है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे आप कुछ लिख लीजिए, ये जो चीज़ें आप नोट्स वगैरह में काफ़ी बच्चे सोचते हैं कि यार कुछ लिखाए ही नहीं, बस समझा दिए, कुछ लिखाए ही नहीं, तो ये चीज़ें आप अपने नोट्स में लिख सकते हैं। तो जल्दी से इसको देख लेंगे। एयर कूलिंग एक ऐसा सिस्टम है जिसका उपयोग इंजन को ठंडा करने के लिए किया जाता है। अगला पॉइंट क्या है, इसमें कूलिंग मीडियम के रूप में हवा का उपयोग किया जाता है। किसमें? एयर कूलिंग सिस्टम में। छोटी गाड़ियों में प्रयोग किया जाता है, छोटी गाड़ियों में, मोटरसाइकिल, स्कूटर इत्यादि में एयर कूलिंग सिस्टम का उपयोग किया जाता है। चौथा पॉइंट है, एयर कूलिंग सिस्टम में सिलेंडर के चारों ओर अनेक पतले फिन्स बनाए जाते हैं। इन्हीं पंखों, इसको हिंदी में बोल, फिन्स को हिंदी में बोलेंगे पंख, इन्हीं पंखों से या फिन्स से सिलेंडर के चारों ओर जमा होने वाली ठंडी हवा का जो क्षेत्रफल है वो क्या होता है, बढ़ जाता है। तो मैं आपसे प्रश्न पूछूँ, एयर कूल्ड इंजन में फिन्स का क्या काम कर होता है? तो टकराने वाली हवा के सतह का क्षेत्रफल बढ़ाने का काम करता है। जल्दी से एक बार जिन लोगों को स्क्रीनशॉट लेना है जल्दी से ले लीजिए और फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। ठीक है, चलिए चलिए। नहीं भाई, मेरे हिसाब से अभी जी अभी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए भाई। क्लास का टाइम कोई दिक्कत नहीं, आपका कोर्स एकदम टाइम से ख़त्म हो जाएगा, इसीलिए मैं बहुत तेज़ी से काम कर रहा हूँ। ठीक है, परेशान मत होइए। चलिए अब देखिए, ये है हमारा फिगर, यहाँ पे आपका काम आ जाता है समझने का। देखिए ये जो है, ये वाला जो पोर्शन है, ये जो आपका पूरा पोर्शन दिख रहा है, ये क्या है, फिन्स। अगर आपने कभी नहीं देखा तो जाके अपने घर में जो बाइक होगी उस पर देख लीजिएगा, पतली पतली ऐसे पत्तियाँ लगी होती हैं और इसी को हम लोग बोलते हैं फिन्स। ठीक है, पतली पतली पत्तियाँ लगी होती हैं। ठीक है, वही तो मैं कह रहा हूँ कि समझाना जरूरी होता है। ठीक है, बना लेंगे, मैं समझाता हूँ भाई, समझाता हूँ। ठीक है, चलिए, ये जो होते हैं फिन्स बने होते हैं। अब देखिए इनका काम क्या होता है, सतह की क्षेत्रफल का बढ़ाना। अब मान लीजिए फिन्स ना होते सिलेंडर पे, ध्यान से मेरी बात समझिएगा, मान लीजिए सिलेंडर पर फिन्स ना होते तो सिलेंडर का क्षेत्रफल कितना होता? देखिए यहाँ से लेके यहाँ से लेके सिलेंडर का क्षेत्रफल हमारा कितना होता, मात्र इतना, उसमें भी वाल्व वगैरह लगे रहते और सिलेंडर का क्षेत्रफल हमारा मात्र इतना होता, यानी कि सिलेंडर के इतने ही हिस्से से हवा टकराती और जितने हिस्से से हवा टकराएगी और जितने वेग से टकराएगी उतना ही उष्मा का स्थानांतरण होगा। तो अब देखिए हमने क्या कर दी, इस पे फिन्स लगा दी। अब देखिए क्षेत्रफल कितना ज्यादा हो रहा है। देखिए यहाँ पे फिन्स लगाने से ऐसे देखिए क्षेत्रफल देखिए कितना बढ़ता जा रहा है हमारा। ठीक है, क्या आपको दिख रहा है कि फिन्स कैसे क्षेत्रफल को हमारे बढ़ा रही हैं? देखिए, देख रहे हैं, यानी कि जितना इसका था सिलेंडर, अगर खाली सिलेंडर होता तो जितना उसका क्षेत्रफल था उतना तो हमको लगता है कि इधर चार छह फिन्स में ही हो गया। तो क्या करती हैं, अब जब इसका क्षेत्रफल बढ़ गया इसकी सतह का, तो ज्यादा से ज्यादा हवा इससे टकराएगी और जब ज्यादा से ज्यादा हवा टकराएगी तो ज्यादा से ज्यादा उष्मा यहाँ से क्या होगी, हवा में चली जाएगी, उष्मा यहाँ से क्या होगी, निष्कासित होकर चले जाएगी। ठीक है, फिन्स के कारण इंजन गर्म नहीं होते हैं, बिल्कुल सही, फिन्स के कारण इंजन गर्म नहीं होते हैं। ठीक है, तो फिन्स का काम समझ में आया कि जो टकराने वाली हवा की सतह का क्षेत्रफल, इसको बढ़ाने का काम करती है कौन सी, हमारी फिन्स। चलिए अब आपको एक रियलिस्टिक फिगर भी दिखा देता हूं मैं। एक प्रश्न यहाँ से और पूछता है, उसको भी यहाँ से ध्यान से समझ लीजिए।
कि आपको दिख रही है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए क्या है, यहाँ पर आप देखेंगे फिन्स क्या है, छोटी छोटी हैं। यहाँ पे क्या है, फिन्स देखिए, यहाँ पे फिन्स क्या है, छोटी हैं, लेकिन जैसे जैसे आप ऊपर की तरफ बढ़ते जाएंगे, जैसे जैसे आप ऊपर की तरफ चलते जाएंगे तो देखिए फिन्स की लंबाई क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। यहाँ पे देखिए फिन्स क्या है, छोटी हैं, लेकिन यहाँ पे आप देखेंगे हेड के, हेड के पास और हेड से थोड़ा नीचे, ये देखिए ये भी फिन्स है, ये क्या है, इनकी लंबाई बहुत अधिक है। तो ये भी आप आपसे प्रश्न पूछता है कि सिलेंडर हेड पर फिन्स की लंबाई अधिक क्यों होती है, सिलेंडर हेड पर फिन्स की लंबाई अधिक क्यों होती है। तो आप यहां पे लिखोगे, आप यहां पे लिखोगे क्योंकि, क्योंकि सिलेंडर का, सिलेंडर का ऊपरी भाग, ऊपरी भाग, या आप लिख लो ब्रैकेट में सिलेंडर हेड, सिलेंडर हेड क्या, क्या होता है, सबसे अधिक गर्म होता है, क्योंकि भैया ईंधन का दहन कहाँ होगा, यहीं पे तो होगा, यहीं पे तो होगा, सबसे ज्यादा उष्मा कहाँ पे आएगी, यहीं पे तो आएगी। तो इसलिए क्या होता है, क्योंकि सिलेंडर का ऊपरी भाग क्या होता है, सबसे अधिक गर्म होता है, सबसे अधिक गर्म होता है, अधिक गर्म होता है, ठीक है, इसलिए फिन्स की लंबाई अधिक होती है, इसलिए, इसलिए वहां क्या होती है, फिन्स की लंबाई, फिन्स की लंबाई क्या होती है, अधिक होती है, फिन्स की लंबाई अधिक होती है। ये प्रश्न है भैया, डायरेक्ट प्रश्न आपसे पूछा जाता है, डायरेक्ट प्रश्न पूछा जाता है, बस थोड़ा सा आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, बस आप आसानी से इन प्रश्नों को कर पाएंगे, ठीक है। चलिए चलिए जल्दी से आप लोग एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर चीजें समझ में आ रही हो। देखिए इस तरीके से फिन्स होती हैं, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए ये जो हमारी पट-, पट्टियां दिखाई गई हैं ये क्या है, इसी को हम लोग बोलते हैं फिन्स, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, फिन्स। सिलेंडर वगैरह में, सिलेंडर वगैरह में आपने बाइक वगैरह में जाके देखेंगे तो कुछ इस तरीके का फिन्स मिलेगा, क्योंकि जो हमारे छोटे इंजन होते हैं उसी में एयर कूल सिस्टम का प्रयोग किया जाता है, और जो हमारे भारी इंजन होते हैं वहाँ पे वाटर कूलिंग सिस्टम का प्रयोग किया जाता है। तो छोटे इंजन हमारा बाइक हो गया, स्कूटर हो गया, कोई पंप हो गया पानी वाला, छोटे टुल्लू वगैरह जो घर में उपयोग होते हैं, उन्हीं पर आपको इस तरह की फिन्स दिखेंगी, क्योंकि उन्हीं में हम एयर कूलिंग सिस्टम का उपयोग करते हैं। तो यहाँ से भी प्रश्न पूछता है किस प्रकार के इंजन में, या आपको कोई एग्जाम्पल दे देगा कि हमारी दो पहिया वाहन है, मोटर बाइक है, उसमें हम लोग किस तरह के कूलिंग सिस्टम का उपयोग करेंगे, तो आप क्या बताओगे, एयर कूलिंग सिस्टम का उपयोग करेंगे, ठीक है। तो देखिए हमको लगता है बुलेट का इंजन है, जो दो सिलेंडर इंजन बुलेट वगैरह में लगा होता है, तो उसी का ये देखिए इंजन आपको दिखाया गया है, और ये हमारी फिन्स दिखाई गई है।
सर कल पेपर होगा। हाँ कल पेपर क्या मतलब आ, वही जो आ, हमारा आ, टेस्ट होता है आप उसको समझ लीजिए। पचास क्वेश्चन मैं आपको उसी से कराऊँगा जो मैंने वीक में आपको टॉपिक पढ़ाए हैं, उन टॉपिक्स को अच्छे से पढ़ लीजिएगा और उसी से प्रश्न मैं आपको कराऊँगा, उसी से प्रश्न मैं आपको कराऊँगा। तो कल वाली क्लास जरूर लीजिएगा, कल वाली क्लास जरूर लीजिएगा, आपको पता चल, चाहे आप कहीं से भी पढ़ रहे हो, मैं नहीं करूँगा आप हम ही से पढ़ रहे हो या आ, कुछ अपने से पढ़ रहे हो, बुक से, आप कहीं से भी पढ़ रहे हो, तो कल एज ए टेस्ट कल वाली क्लास आप जरूर ज्वाइन कीजिएगा। पचास क्वेश्चन महत्वपूर्ण प्रश्न मैं आपके लिए लाने वाला हूं कल, ठीक है, तो कल जरूर जुड़ जाइएगा। चलिए इतना हो गया, जल्दी से स्क्रीनशॉट लेना हो तो लीजिए। अब देखिए एयर कूल्ड इंजन के लाभ हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक है, एयर कूल्ड इंजन के लाभ हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। क्या है भैया, इस प्रकार के इंजन जल्दी ही वर्किंग अवस्था में आ जाते हैं। क्या हो जाते हैं, जल्दी ही वर्किंग अवस्था में आ जाते हैं, यानी कि काम करने, आपने बाइक चलाई काम चालू, ठीक है। इसी तरीके से इस प्रकार के इंजन ठंडे जगहों पर जहां पानी जम जाता है ऐसे स्थानों के लिए भी अच्छे होते हैं। जैसे कि आपकी बाइक है, कश्मीर लेके आप चले गए और वहाँ पे वाटर कूलिंग सिस्टम है, तो पानी सौ डिग्री सेंटीग्रेड में जम जाता है, तो पानी तो जम, ओ सॉरी सौ डिग्री सेंटीग्रेड नहीं, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी क्या होता है, जम जाता है, तो पानी तो जम जाएगा, तो फिर एयर जो कूलिंग सिस्टम है आपका वाटर कूलिंग सिस्टम, वो काम कैसे करेगा। तो इसलिए जहाँ ठंडे स्थान होते हैं वहाँ पर ये सिस्टम उपयोगी होता है। अगला देखिए क्या है, इन इंजनों में लीकेज का डर भी नहीं होता है और इस प्रकार इन्हें एंटी फ्रीज केमिकल की भी आवश्यकता नहीं होती है। अब वाटर कूलिंग सिस्टम हम लोग उपयोग करते हैं, लेकिन हमको उसमें एंटी फ्रीज केमिकल वगैरह मिलाना पड़ता है। जब नेक्स्ट क्लास में मैं आपको वाटर कूलिंग सिस्टम पढ़ाऊंगा तो वहां पर मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। लेकिन ये हमारा एयर कूलिंग सिस्टम होता है, किसी भी तरह का इसमें कोई लीकेज नहीं होगा, किसी भी तरह का एंटी फ्रीज केमिकल हमको इसमें नहीं मिलाना रहेगा। अगला देखिए, इन इंजनों को इन इंजनों को हल्का बनाया जा सकता है और इनमें रख रखाव की आवश्यकता भी ना के बराबर होती है, ठीक है। वाटर कूलिंग सिस्टम में आप रेडिएटर है, थर्मोस्टेट है, रेडिएटर पाइप वगैरह है, प्रेशर कैप है, सारी मतलब बहुत से कंपोनेंट इन्वॉल्व हो जाते हैं। पंप हो गया, अगर हमारा फोर्स्ड फीड हमारा वाटर कूलिंग सिस्टम है तो कई कंपोनेंट हो जाते हैं। रेडिएटर फैन हो गया, रेडिएटर फैन को चलाने वाली बेल्ट हो गई, तो उसमें क्या होता है, मेंटेनेंस ज़्यादा होता है हमारा, ठीक है। और ये क्या होता है, इसमें किसी भी तरह का मेंटेनेंस नहीं होता, बस आपने सिलेंडर के ऊपर फिंस बना दी, हवा बस लगनी चाहिए इंजन के ऊपर, इंजन हमारा क्या होता रहेगा, कूल होता है। सर क्लास की टाइमिंग कल क्या होगा, सात बजे। कल कल भी क्लास की टाइमिंग हमारी सात बजे ही रहेगी, ठीक है, ठीक है। चलिए, क्लियर नहीं दिख रहा है सर जी, भाई थोड़ा सा अपनी क्वालिटी बढ़ाइए, क्वालिटी बढ़ाइए, क्योंकि इससे बड़ा लिखूंगा यार तो एक एक पेज में दो पॉइंट आएंगे, तो फिर बार बार स्लाइड करने करना पड़ेगा, ठीक है। तो थोड़ा सा आप अपनी क्वालिटी को बढ़ा लीजिए दो चार मिनट के लिए, जब तक ये पॉइंट आपको लिखने हैं। स्क्रीनशॉट जल्दी से आप लोग लीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं।
चलिए अगला है एयर कूल्ड इंजन की हानियां। एयर कूल्ड इंजन की हानियां, हानि कौन सी है? इन इंजनों में इफिशियंसी वाटर कूल इंजन की अपेक्षा क्या होती है? कम होती है। यानी कि वाटर कूल इंजन जितना हमारा बढ़िया कूलिंग करेगा उतना ये कूलिंग नहीं कर पाएंगे। क्योंकि आप यहाँ पे लिखोगे क्योंकि, क्योंकि वायु का, वायु का उष्मा, उष्मा स्थानांतरण नांतरण गुणांक क्या होता है? कम होता है। उष्मा स्थानांतरण गुणांक कम होता है, ठीक है। इस वजह से इस जो एयर कूल इंजन होते हैं उनकी इफिशियंसी ज़्यादा नहीं होती है। अगला पॉइंट लिख लीजिए, साथ ही इंजनों में नॉइज भी और इंजनों के मुकाबला अच्छी अधिक होती है। यानी कि इसमें जो एयर कूल्ड इंजन होते हैं कम कूलिंग होने की वजह से उसमें क्या होती है? आवाज़ ज़्यादा आती है। अगला देखिए, इन इंजनों में सिलेंडर की कूलिंग समान रूप से नहीं हो पाती है। समान रूप से कैसे नहीं हो पाएगी भाई? किधर से हवा लग रही है, जिधर से हवा लगेगी उधर ही कूलिंग होगी, जिधर से हवा नहीं लग रही उधर से कूलिंग नहीं होगी, ठीक है। तो ये है हमारे, ये है हमारे एयर कूल्ड इंजन की कमियां और जो लाभ मैंने आपको बताया। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, तब हम लोग आगे बढ़ते हैं। चलिए अब आप हेडिंग डालेंगे कुछ महत्वपूर्ण बिंदु। ये बिंदु क्या है भैया? ये बिंदु है प्रश्न, डायरेक्ट आपके एग्जाम में छप सकते हैं। बस मैंने इसको वन लीनियर के माध्यम से इसलिए लिख दिया है ताकि आपको इसको अपने नोटबुक में, अपनी कॉपी में नोट करने में आसानी हो, ठीक है। इसलिए डायरेक्ट प्रश्न है और उसका आंसर है, ताकि आप थोड़ा सा मेहनत करके बस प्रश्न लिखिए, आंसर लिखिए। ये सभी क्या है? प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में पूछे गए प्रश्न हैं। पहला प्रश्न है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें कहा है कि प्रति हार्स पावर, प्रति हार्स पावर फिन्स की सतह का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल कितना होना चाहिए। यानी कि मान लीजिए अगर हमारा इंजन एक हार्स पावर का है तो फिर उसको कूलिंग प्रॉपर रूप से एयर कूलिंग करने के लिए कितनी, जो फिन्स की सतह का क्षेत्रफल जो मैंने आपको बताया वो कितना होना चाहिए। क्या किसी को पता है? क्या किसी को पता है तो बताइए। किसी को अगर पता हो तो बताइए कि अगर हमारा एक हार्स पावर का इंजन है तो फिन्स की सतह का जो क्षेत्रफल है वो कितना होना चाहिए। अगर किसी को पता है तो बताइए, ठीक है। तो लिख लीजिए इसमें कितना होना चाहिए। इसमें होना चाहिए 1400 से 2400 सेंटीमीटर स्क्वायर। 1400 से क्या होना चाहिए? 2400 सेंटीमीटर स्क्वायर होना चाहिए। दूसरा देखिए पॉइंट क्या है, कूलिंग सिस्टम प्रयोग न करने से कौन सा दोष आ सकता है? 735, 746, ठीक है, नहीं नहीं।
ठीक है, उपकरण कौन कौन से हैं? एयर कूलिंग में यार देखो कोई खास उपकरण नहीं उपयोग होता है, ठीक है। नाम क्या बताएं, एयर कूलिंग में कोई खास उपकरण। अच्छा आप सोचो बाइक है तो बाइक में आप मुझे बता दो कि कौन सा उपकरण उपयोग होगा। बाइक हमारी है, सीधे आप ले चलते हो तो क्या इंजन को कूल करने के लिए कोई आप एयर कूलिंग सिस्टम अलग से लगाते हो? नहीं, तो सीधी एयर जब आप बाइक लेके चलते हो एयर टकराती है। अगर हमारा, अगर हमारा मान लीजिए कोई स्टैटिक इंजन है, अगर हमारा कोई स्टैटिक इंजन है जो ज़मीन पर रखा हुआ है एक जगह, उसको एयर कूल करना है, तब आप क्या करोगे, फैन लाओगे। आप एक रेडिएटर भी छोटा सा लगा सकते हो जिससे गुजर के जो हवा हो वो क्या हो और ठंडी हो जाए। तो ये उस प्रश्न नहीं पूछेगा, ठीक है, क्योंकि एयर कूलिंग सिस्टम हम लोग बेसिकली जो होता है नेचुरली उपयोग करते हैं। और अगर हमको कोई स्टैटिक इंजन में यूज करना है, यानी कि स्टैटिक इंजन जो कहीं एक जगह रखा हुआ है, अगर हमको वहाँ पर यूज करना है तो भाई हम एयर कूलिंग क्यों यूज करेंगे, वहाँ पर हम वाटर कूलिंग यूज कर लेंगे, ठीक है। तो कोई खास उपकरण नहीं होता, फैन हो गया नॉर्मल, आपका रेडिएटर एक छोटा सा हो गया, तो उसको आप यहाँ पे लिख सकते हो अपनी कॉपी में, ठीक है। चौदह सौ से चौबीस सौ, चौदह सौ बराबर चौबीस सौ सेंटीमीटर स्क्वायर नहीं, चौदह सौ से चौबीस सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। दूसरे प्रश्न का उत्तर बताइए, कूलिंग सिस्टम, कूलिंग सिस्टम प्रयोग न करने से कौन सा दोष आ सकता है बताइए। प्री इग्निशन हो सकता है, डिटोनेशन हो सकता है, नॉकिंग हो सकता है, ये सभी हो सकता है। एक लड़के ने मुझसे प्रश्न पूछा था कि डिटोनेशन और नॉकिंग में अंतर क्या होता है, ठीक है, तो बता दूं भैया, थोड़ा सा टाइम है आपके पास, थोड़ा सा टाइम है तो मैं आपको बता देता हूं। तो यहाँ पे देखिए कूलिंग सिस्टम प्रयोग ना करने से ये सभी दोष हमारे आ सकते हैं, यानी कि प्री इग्निशन भी हो सकता है, डिटोनेशन भी हो सकता है, नॉकिंग भी हो सकता है, और ये सभी दोष यहाँ पे हो सकते हैं। अगला देखिए, अगला पॉइंट देख लीजिए, एयर फिन्स बने होते हैं तो सिलेंडर पर क्या प्रभाव पड़ता है बताइए। मैंने अभी आपको बताया कि एयर अगर फिन्स बने होंगे तो क्या प्रभाव पड़ेगा, बताइए, जल्दी बताइए। तो आप इसमें लिख लेंगे, आप इसमें लिख लेंगे सिलेंडर, सिलेंडर पर पड़ने वाली, पड़ने वाली हवा का क्षेत्रफल, हवा का क्षेत्रफल क्या होगा, बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है, यही प्रभाव हमारा पड़ेगा। तो एक तरफ अब मैं आपको बता देता हूँ प्री जो आपका डिटोनेशन और नॉकिंग है, एक तरफ मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर। तो एक तरफ आप लिख लीजिए डिटोनेशन, एक तरफ आप लिख लीजिए डिटोनेशन और एक तरफ लिख लीजिए नॉकिंग। दोनों एक ही चीज है भाई, देखो दोनों है इंजन से आवाज आना। लेकिन एक छात्र ने पूछा तो मैं आपको बता दे रहा हूँ, आपसे प्रश्न जल्दी पूछेगा नहीं। डिटोनेशन को हिंदी में बोलते हैं अपस्फोटन, ठीक है। और नॉकिंग का हिंदी मुझे भी नहीं पता है भाई, नॉकिंग को हिंदी में भी नॉकिंग ही बोलेंगे, ठीक है। नॉकिंग मतलब नॉक नॉक करना, इंजन से खटखटाने की आवाज़ आना, ठीक है। जैसे आप बोलते हो नॉक कर रहे हो किसी के दरवाजे को तो कैसी आवाज़ आती है, खटखट की आवाज़ आती है। सेम उसी तरीके से नॉकिंग होता है, इंजन जब खटखट की आवाज़ करता है तो उसी को बोलते हैं हम लोग नॉकिंग। अब यहाँ पे आप लिख लेंगे प्री इग्निशन, यहाँ पे आप लिखेंगे जब, जब फ्यूल का, फ्यूल का क्या होगा, प्री इग्निशन होगा। मैंने आपको प्री इग्निशन कई लेक्चर में बताया, आपको पता होगा। जब फ्यूल का प्री इग्निशन होता है यानी कि पूर्व प्रज्वलन होता है, प्री इग्निशन होता है, तब, तब इंजन से जो आवाज आती है, तब इंजन से, इंजन से उत्पन्न ध्वनि को क्या कहते हैं, उत्पन्न ध्वनि को डिटोनेशन कहते हैं, डिटोनेशन कहते हैं। और नॉकिंग क्या होता है, जब फ्यूल का अनइवन, जब हमारा फ्यूल असमान रूप से जलता है, आप इसमें लिखेंगे जब फ्यूल, जब फ्यूल असमान रूप से जले, असमान रूप से, रूप से जलता है, जब फ्यूल क्या होता है भैया, असमान रूप से जलता है, जैसे कि क्या हो जाए, एयर फ्यूल का रेशियो गड़बड़ा जाए, एयर फ्यूल का अनुपात क्या होने पर, गड़बड़ होने पर, एयर फ्यूल का अनुपात क्या होने पर, गड़बड़ होने पर, यानी कि जो इंजन को चाहिए वो नहीं मिल रहा है तो क्या होगा, हमारी नॉकिंग, गड़बड़ होने पर। अगला लिखिए, इसके कारण, इसके कारण इंजन में, इंजन में क्या होती हैं, इंजन में तरंगें, तरंगें यानी कि वेव्स, तरंगें वेव्स उत्पन्न होती हैं, उत्पन्न होती हैं, जिसके कारण, जिसके कारण क्या होता है भैया, जिसके कारण कंपन बहुत ज़्यादा होता है, कंपन यानी कि वाइब्रेशन, ठीक है, ये पॉइंट आप लिख लीजिए, वाइब्रेशन ज़्यादा होता है। ये प्रश्न आपसे पूछेगा नहीं, ये प्रश्न आपसे पूछेगा नहीं, बस एक स्टूडेंट ने पूछा था तो मैंने इसको बता दिया, और आपको भी अंतर इसमें पता चल गया होगा कि जो हमारा नॉकिंग अब डिटोनेशन होता है वो क्या होता है और जो हमारा नॉकिंग होता है वो क्या होता है, ठीक है। ये है नॉकिंग।
समझ में आया? समझ में आया डिटोनेशन और नॉकिंग में अंतर? समझ में आया कि नहीं? सर वॉल्यूम कम आ रहे, ठीक है भाई मैं तेज से बोलने का प्रयास कर रहा हूँ, ठीक है। कंबस्टन का टेम्परेचर 350 से 500 डिग्री सेंटीग्रेड होत रही, नहीं समझ पाया मैं भाई आपका सवाल। हाँ, एयर फ्यूल रेशियो जो नवनीत दयाल लिख रहे हैं फिफ्टीन is to one, वो सही है, वो सही है, ठीक है। एयर फ्यूल का सही समायोजन नहीं होना, बिल्कुल भाई, एयर फ्यूल का रेशियो जब गड़बड़ हो जाता है तब हमारी होती है नॉकिंग। और जब प्री इग्निशन, प्री इग्निशन कब होगा? जब हमारा इंजन ओवरहीट होगा। जब इंजन ओवरहीट होगा तब प्री इग्निशन होगा और तब हमारा होगा डिटोनेशन। नोट्स कहाँ मिलेगा? Rojgar with Ankit ऐप पर मिलेगा, ठीक है। जल्दी खत्म होगा भाई, जल्दी खत्म होगा कोर्स, जल्दी खत्म होगा। चलिए अब यहाँ पे देखिए अगला जो पॉइंट है उसको हम लोग यहाँ पे देखते हैं। अगला पॉइंट देखते हैं कि एयर कूल्ड इंजन सिलेंडर के बाहर बनी पत्तियाँ क्या कहलाती हैं। तो मैंने अभी आपको बताया बनी पत्तियाँ क्या कहलाती हैं, फिन्स कहलाती हैं। देखिए मैं आपको बता दूँ ये सब जो प्रश्न है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये ऐसे ही सिंपल प्रश्न आपसे पूछे जाने की ज़्यादा संभावना रहती है। प्रश्न तो देखिए कहीं से भी पूछ सकता है, लेकिन ऐसे प्रश्न पूछने की ज़्यादा संभावना रहती है, ठीक है। ये किस चीज़ का बना होता है भाई, क्या किस चीज़ का बना होता है, नाम तो लिखो, किस चीज़ का बना, क्या किस चीज़ का बना होता है, नाम लिखो तो मैं बताता हूँ, ठीक है। किस साधन में एयर कूल्ड इंजन का प्रयोग किया जाता है, तो आप लिखोगे छोटे इंजनों में, छोटे इंजनों में, छोटे इंजनों में। जैसे कि हमारा क्या हो गया, मोटरसाइकिल, मोटरसाइकिल, स्कूटर, ठीक है, छोटे छोटे वाटर पंप। जैसे कि आप लोग के घर में टुल्लू या मोटर होगी पानी वाली, तो उसके ऊपर भी देखिएगा पतली पतली जो फिन्स हैं वो लगी रहती हैं। ये प्रश्न आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको काम देगा कहाँ पर, जब मैं आपको वाटर कूलिंग सिस्टम पढ़ाऊंगा वहाँ पर काम देगा। फिन्स का मटेरियल, फिन्स का मटेरियल कोई फिक्स नहीं, मैं आपको लिखा ही देता हूँ, जो मैं आपको लिखा ही देता हूँ कि यहाँ पे लिख लीजिए, यहाँ पे नोट लगा के एक लिख लीजिए, नोट, नोट, फिन्स को, फिन्स को सिलेंडर के साथ, सिलेंडर के साथ ही, सिलेंडर के साथ ही ढाला जाता है, ढाला यानी कि कास्ट किया जाता है, ढाला जाता है। क्योंकि देखिए अब हम बत, हम बना रहे हैं, अगर हमारा क्या हो रहा है, हम किसी बाइक का इंजन बना रहे हैं या कोई भी इंजन बना रहे हैं, तो हमको पहले से पता होगा कि हमको इसको एयर कूल इंजन रखना है कि वाटर कूल इंजन रखना है। तो सिलेंडर आप ढाल रहे हो, सिलेंडर की कास्टिंग कर रहे हो, तो उसी में आप क्या कर सकते हो, फिन्स की कास्टिंग भी कर देते हो। अगर सिलेंडर हमारा कास्ट आयरन का है तो फिन्स भी कास्ट आयरन का होगा, अगर सिलेंडर हमारा एल्यूमिनियम का है तो फिन्स भी हमारा एल्यूमिनियम का होगा, ठीक है।
ठीक है, चलिए चलिए अब अगला देखिए, इंजन के कार्य के लिए कितना तापमान आवश्यक है। ये प्रश्न आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि थर्मोस्टेट वाला जब मैं आपको वाटर कूल इंजन पढ़ाऊंगा, थर्मोस्टेट वाला, थर्मोस्टेट का उपयोग क्या है, कैसे है, तो वहां पे इसकी बहुत ज़्यादा आवश्यकता पड़ेगी। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, यहाँ पे आप क्या लिखोगे, 190 से 220 डिग्री फारेनहाइट। ठीक है, मैं इधर लिख देता हूं, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। ठीक है, यहां पे लिख देता हूं 190 से 190 से 220 डिग्री फारेनहाइट, और डिग्री सेंटीग्रेड में पूछे तो आप क्या बताओगे, 70 से 90 डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक है, अब देखिए कहीं कहीं पर आप सर्च करेंगे या गूगल करेंगे तो आपको मिलेगा 190 से 220 डिग्री सेंटीग्रेड, जो कि क्या है, गलत है, जो कि क्या है, गलत है। ये जो सही टेम्परेचर होता है वो क्या होता है, 190 से 220 डिग्री फ़ारेनहाइट, और अगर आप डिग्री सेंटीग्रेड में चेंज करोगे तो 70 से 90 डिग्री सेंटीग्रेड, 70 से 90 डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक है, ठीक है, 70 से 90 डिग्री सेंटीग्रेड। सर भाई देखो फिक्स नहीं है, यहाँ पे डिम्पी सिंह ब्लॉग्स लिख रहे हैं कास्ट आयरन का सिलेंडर होगा तो कास्ट आयरन की फिक्स होगी। जी बिल्कुल, जिस मटेरियल का सिलेंडर होगा उसी की फिन्स होंगी, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, फिन्स को सिलेंडर के साथ ही क्या कर लेते हैं, ढाल लेते हैं, कास्ट कर लेते हैं। तो अब बताइए, इतना आपको समझ में आ गया कि नहीं? जो एयर कूलिंग सिस्टम है, मैं आपको बताऊं क्या आपको ध्यान रखना है एयर कूलिंग सिस्टम से। पहला तो इसका टाइप याद रख लो, प्राकृतिक होता है, कृत्रिम होता है। अगला ध्यान रख लो, इस पे सिलेंडर के ऊपर जो बाहर की तरफ पत्तियां कटी होती हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फिन्स बोलते हैं। तीसरा उसका जो मैंने फार्मूला बताया, Q equal to K into A into T one minus T four into क्या रख लो, डी टी, ये फार्मूला याद रख लो। अगला क्या याद रख लो कि जो यहाँ पर टेम्परेचर है इंजन के कार्य के लिए, कार्यकारी तापमान मतलब आप समझिए कि इंजन को कूलिंग करने का मतलब ये नहीं कि हम लोग जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर लाए जाएं या माइनस में कूलिंग करता रहे लगातार कूलिंग सिस्टम, यानी कि इंजन को चलने के लिए कुछ न कुछ तापमान भी आवश्यक है। तो हमको इतनी कूलिंग नहीं करनी है कि हमारा जो इंजन की दक्षता बढ़ाने के लिए हम लोग कूलिंग कर रहे हैं, उल्टा हो कि इंजन की हमारी दक्षता इफिशियंसी क्या हो जाए, कम हो जाए कूलिंग करने से। तो ये हमको ध्यान रखना है कि इतना जो टेम्परेचर है मेंटेन करके रखना है, इसके ऊपर जो टेम्परेचर आए वही कूलिंग सिस्टम द्वारा क्या होना चाहिए, ठंडा होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप कूलिंग करते जा रहे हो, कूलिंग करते जा रहे हो, टेम्परेचर पहुंचा दिया जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर, तो वो भी हमारे लिए हानिकारक है। कार्यकारी तापमान मतलब अगर आपका इंजन अच्छे से वर्क करे, अच्छी इफिशियंसी के साथ वर्क करे, उसके लिए इंजन का जो तापमान है वो इतना होना चाहिए। ठीक है।
कृत्रिम का नहीं पढ़ाया गुरुजी। भाई कृत्रिम का कुछ नहीं है, बस आप एक सीधा पंखा लगा दो, इंजन रख दो और उसके ऊपर क्या लगा दो, एक पंखा लगा दो, वही हो गया कृत्रिम या आर्टिफिशियल। यानी कि हम लोग क्या कर रहे हैं, आर्टिफिशियल तरीके से हवा को उसके ऊपर प्रवाहित करा रहे हैं। और जब हवा खुद प्रवाहित होती है, जैसे कि छोटी मोटर बाइक वगैरह हो गई, तो वहां पे हम लोग क्या करते हैं, उसको प्राकृतिक बोल देते हैं। कुछ है ही नहीं कृत्रिम में पढ़ाने के, तो भाई पढ़ाऊं क्या, ठीक है। हाँ ठीक है, हंसा करो भाई, जब मेरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा और जिस दिन आप लोग सिलेक्शन लेके आओगे और मुझे ज्वाइनिंग लेटर या अपना रिजल्ट दिखाओगे, उस दिन मैं खूब हंसूंगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, उस दिन मैं खूब हंसूंगा, ठीक है। बिल्कुल सीरियस होकर पढ़ाता हूँ, बिल्कुल आ, मेरी आदत है पहले से ही सीरियस होकर हंसूंगा मैं तभी जब मैं आपको कह रहा हूँ। परमार जी लिख रहे हैं, हंसूंगा मैं तब जब आप अपना रिजल्ट लेके मेरे पास आओगे यहीं स्टूडियो में और मुझसे बताओगे कि सर मेरा सिलेक्शन हो गया, तब मैं जितना आप कहोगे उतना मैं हंसूंगा, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए अब प्रश्न कुछ कर लेते हैं जल्दी जल्दी, सिंपल सिंपल प्रश्न है। पहला प्रश्न है, कूलिंग सिस्टम का प्रयोग किया जाता है इंजन के तापमान को बढ़ाने के लिए, इंजन के तापमान को कम करने के लिए, इंजन का कार्य इंजन को इंजन को कार्यकारी तापमान पर रखने के लिए, उपरोक्त में से कोई नहीं। कंफ्यूजन पैदा करने वाला क्वेश्चन है, कुछ छात्र यहाँ पे कंफ्यूज हो जाएंगे और गलत उत्तर जरूर देंगे, जैसे कि गलत उत्तर आना शुरू हो गया है अखिलेश यादव का, ठीक है, पुष्पेंद्र कुश कुशवाहा का गलत उत्तर आना शुरू हो गया है। चलिए गुर्जर सिन्ह गुर्जर कोई है, उनका गलत उत्तर आ, सभी का ज्यादातर लोगों का गलत उत्तर आना शुरू हो गया। चलिए बी जख्मी आशिक, ठीक है भाई, जख्मी आशिक बी आपका आंसर तो गलत है, ठीक है। सही आंसर जो यहाँ पे होगा, सही आंसर यहाँ पे जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, इंजन को कार्यकारी तापमान पर रखने के लिए। तापमान तो कम करता है, लेकिन यहाँ पे कोई ऐसा टेम्परेचर नहीं लिखा है कि कितना कम करता है। बहुत ज़्यादा कम कर देगा तो भी हमारा इंजन सही से वर्क नहीं करेगा। तो इंजन को कार्यकारी तापमान पर रखने के लिए 70 से 90 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच रखने के लिए हम लोग का कूलिंग सिस्टम प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, इंजन के अधिक गर्म होने का क्या कारण है? इंजन का जाम होना, प्री इग्निशन, वाल्व टाइमिंग गलत होना, या ये सभी? बताइए बताइए जल्दी जल्दी प्रश्न आंसर बता दीजिए, बस हमारा आज का लेक्चर खत्म है, ठीक है। जल्दी से इन प्रश्नों का उत्तर दे दीजिए आप, बस हमारा जो ये लेक्चर है वो खत्म हो जाएगा। बताइए दूसरे का आंसर क्या होगा? दूसरे का आंसर क्या होगा? तो दूसरे का आंसर हो जाएगा हमारा डी। सभी क्या है, अगर वाल्व टाइमिंग आपकी सही नहीं है, प्री इग्निशन हो रहा है, इंजन आपका जाम है, ठीक है, तो ये सभी हमारे क्या है, गर्म होने के कारण है। अगला प्रश्न देखिए, एयर कूल्ड इंजन सिलेंडर के बाहर बनी पत्तियां, यहां पे पंक्तियां नहीं होगी, यहां पे होगी पत्तियां।
बनी पत्तियां कहलाती हैं, क्या कहलाती हैं बताइए? प्लेट कहते हैं, कैम कहते हैं, फिन्स कहते हैं या इनमें से कोई नहीं। सी आंसर आ रहा है सभी का। नूरुल हसन का डी आ रहा है भाई, डी पता नहीं पिछले वाले का था किस वाले का, ठीक है। तो सी आंसर आपका होगा, सी आंसर आपका होगा फिन्स, यहाँ पे आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। सिलेंडर के चारों ओर एयर फिन्स बने होने से क्या होता है? हवा का क्षेत्रफल बढ़ जाता है, हवा का क्षेत्रफल कम हो जाता है, सिलेंडर तक हवा नहीं पहुंचती है, और चौथा है इनमें से कोई नहीं। बताइए सही उत्तर बताइए इसमें से। बहुत ही सिंपल सिंपल प्रश्न है, सारी चीजें मैं आपको पढ़ा चुका हूं। हवा का क्षेत्रफल बढ़ जाता है, बिल्कुल सही है, हवा का क्षेत्रफल बढ़ जाता है। 415 लोग इस समय लाइव देख रहे हैं, तो जल्दी से एक बार वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, क्योंकि हमारा जो मोटिवेशन होता है वो यही होता है। हमारा जो मोटिवेशन होता है क्या होता है, आपके लाइक्स, आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स, उसी से हमको और मेहनत करने के लिए मोटिवेशन मिलता है। तो वीडियो को लाइक, अगर क्लास अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर किया करिए और एक प्यारा सा कमेंट जरूर किया करिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे है हमारा एयर कूलिंग निम्नलिखित में से किन कारकों पर निर्भर करता है। ये थोड़ा सा टेक्निकल प्रश्न है, लेकिन आप लोग कर ले जाओगे। हवा के संपर्क में सतह का क्षेत्रफल, हवा के बहने की दर और मेटल की ऊष्मा चालकता यानी कि धातु की ऊष्मा चालकता। बताइए पांचवें का उत्तर बताइए, पांचवें का उत्तर बताइए, ठीक है। सर आप सुपर हो, भाई आप लोग भी सुपर हो, आप बस अपने आप पे यकीन कर लो कि हम सुपर हैं, सिलेक्शन कोई रोक नहीं पाएगा। आप खुद अपने ऊपर यकीन कर लो कि यार मुझसे ज्यादा पढ़ने वाला तो कोई है ही नहीं। बस आप अपने ऊपर यकीन कर लो कि मुझसे ज्यादा पढ़ने वाला कोई इस दुनिया में नहीं है। अपने आप को सुप्रीम समझो, उसी दिन आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आपके अंदर जो बदलाव है वो आना शुरू हो जाएगा, ठीक है। पांचवे का डी आंसर आ रहा है जो कि क्या है, बिल्कुल सही है। मेटल की ऊष्मा चालकता यानी कि मेटल क्या है हमारा, कितना ऊष्मा चालकता है उस पर निर्भर करेगा, हवा के बहने की दर पर निर्भर करेगा, हवा के संपर्क में सतह के क्षेत्रफल पर निर्भर करेगा। चलिए आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, हवा ईंधन का मिश्रण जलने से सिलेंडर के अंदर का तापक्रम करीब करीब कितना पहुंच जाता है, बताइए कितना पहुंच जाता है। मैंने अभी आज के लेक्चर में ही आपको बताया, तो जल्दी से इसका आंसर दीजिए। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, जो ऑप्शंस हैं आपके वो भी बहुत दूर दूर हैं, थोड़ा सा ध्यान देंगे। 2500, ठीक है, सभी का आंसर आ रहा है 25। सी किसका आंसर आ रहा है भाई? सी ऑप्शन को ध्यान से देखिए, थोड़ा सा जल्दी जल्दी में आंसर आप लोग गलत कर रहे हैं, ठीक है। फिर जख्मी आशिक का आंसर आ गया ए। कौन है भाई ये जख्मी आशिक, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका ए यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अब देखिए लास्ट का हमारा 2-3 मिनट का सेशन है डाउट सेशन। अगर आपको इसमें से कोई प्रश्न ना समझ में आया हो तो आप अपने प्रश्न यहाँ पे डाउट पूछ सकते हैं, ठीक है, आप अपने डाउट यहाँ पे पूछ सकते हैं, ठीक है। आज से हम लोग ये डाउट सेशन भी शुरू कर रहे हैं कि जैसे कि मान लीजिए आपको लेक्चर से कोई चीज़ नहीं समझ में आई, ठीक है, तो आपके लास्ट के 2 से 3 मिनट में आप क्या कर सकते हैं, प्रश्न पूछ सकते हैं। अगर कोई प्रश्न है आपके मन में अगर कोई डाउट है आज के लेक्चर को लेकर तो आप पूछ सकते हैं। सर मॉक टेस्ट की पीडीएफ ऐप पर नहीं मिले। भाई मॉक टेस्ट के बारे में मुझे जानकारी नहीं है। जो कल मैं आपको टेस्ट कराऊंगा या जो 50 क्वेश्चंस का आप प्रैक्टिस आप उसको बोल सकते हो, वो आपको Rojgar with Ankit ऐप पर मिल जाएगी। अच्छा ग्राफ, एसएससी एसएससी को ग्राफ नहीं समझ में आया, ठीक है, तो ग्राफ भी हम लोग एक बार फिर से देख लेते हैं। एक बार हम लोग ग्राफ फिर से देख लेते हैं। ये है हमारा ग्राफ, ठीक है। अब देखिए इसमें समझना क्या है, बस इसमें आपको क्या बताया गया है, टेम्परेचर बताया गया है कि विभिन्न प्रक्रमों के दौरान, जैसा कि मैंने आपको बताया है फोर स्ट्रोक इंजन में एक ऑपरेटिंग साइकिल में कितने प्रोसेस, कोई भी इंजन हो, चाहे टू टू स्ट्रोक हो चाहे फोर स्ट्रोक हो, एक ऑपरेटिंग साइकिल में कितने प्रोसेस होते हैं, चार होते हैं। सक्शन होता है जिसे हम लोग हिंदी में बोलते हैं चूषण, कंप्रेशन होता है जिसे हिंदी में बोलते हैं संपीड़न, तीसरा होता है एक्सपेंशन जिसे हिंदी में बोलते हैं प्रसार, और चौथा होता है एग्जॉस्ट जिसे हिंदी में बोलते हैं निकास। उन्हीं प्रोसेसों के दौरान यहां पर इस ग्राफ में टेम्परेचर दिखाया गया है और एक प्रोसेस के दौरान हमारा क्रैंक शाफ्ट कितने डिग्री घूमता है वो आपको दिखाया गया है, और कौन सा प्रोसेस कहां से कहां तक होता है, पिस्टन कहां से कहां तक ट्रेवल होता है वो आपको दिखाया गया है। जैसे कि मान लीजिए यहां पे मैं लिख ही देता हूं, यहां पे आप लिख लीजिए टीडीसी, यहां पे आप लिख लीजिए बीडीसी, ठीक है, फिर यहां पे टीडीसी, फिर यहां पे बीडीसी और फिर यहां पे टीडीसी। अब देखिए सक्शन स्ट्रोक के दौरान पिस्टन कहां से कहां तक चलता है, तो देखिए चूषण हो रहा है, सक्शन हो रहा है टीडीसी से बीडीसी तक। अब उसके बाद संपीड़न में कहां से कहां तक चलता है, बीडीसी से देखिए फिर पहुंच गया यहां टीडीसी तक। फिर टीडीसी पे क्या होता है, हमारा ईंधन जलता है। ईंधन जब जलता है तो तापमान यहां से 2400 केल्विन से 2700 केल्विन के बीच पहुंच जाता है। फिर हमारा पिस्टन कहां होगा, प्रसार जब होगा तो पिस्टन कहां से कहां तक चलेगा, टीडीसी से बीडीसी तक चलेगा, यहां तक चलेगा। फिर उसके बाद हमारा जब एग्जॉस्ट होगा तो पिस्टन क्या होगा, बीडीसी से टीडीसी तक चलेगा। और जो हमारा क्रैंक शाफ्ट है वो ई एक स्ट्रोक के दौरान फोर स्ट्रोक इंजन में 180 डिग्री घूमेगा। और अगर टोटल बात करें एक ऑपरेटिंग साइकिल में पूरा क्रैंक शाफ्ट कितना घूमेगा, दो चक्कर यानी कि 720 डिग्री घूमेगा। 360 डिग्री यहां से यहां तक हो गया, 360 डिग्री यहां से यहां तक, और फिर 360 डिग्री यहां से यहां तक, कितना हो गया टोटल 720 डिग्री। सर स्कूटर के इंजन में भी फिन्स होता है क्या? नहीं भाई, स्कूटर के इंजन में फिन्स नहीं होता होगा, या होता होगा तो बहुत अंदर। स्कूटर को अब भूल जाए यार, स्कूटर में टू स्ट्रोक इंजन उपयोग होता था, ठीक है। तो अब स्कूटर वगैरह आप नहीं पूछेगा आपसे, आप उसके चक्कर में मत पड़ो, क्योंकि स्कूटर बहुत पुराने ज़माने का है, तो मैंने भी उसको देखा नहीं है उसमें फिन्स होता है कि नहीं, ठीक है।
कैटेलिटिक कन्वर्टर को कितने टाइम या सर्विस में बदलवाना चाहिए, नहीं बताया आपने। भाई मुझे भी क्लियर नहीं है ये कैटेलिटिक कन्वर्टर कितने उसमें बदलवाना चाहिए, तो मैं आपको देख के बता दूंगा, ठीक है। मैं कैटेलिटिक कन्वर्टर आपको देख के बता दूंगा कि कितने टाइम में बदलवाना चाहिए, बढ़ा दो, ठीक है। सर क्लास का टाइम क्या पूछ रहे हैं सर, ऐसा तो नहीं पढ़ाने में सभी कुछ क्लास लगी हुई है, ठीक है। चलिए चलिए, उम्मीद करता हूँ आपके डाउट्स जो हैं कितने होते होंगे, ठीक है, आपके डाउट्स जो है क्लियर होते हुए होंगे, ठीक है, आपके जो डाउट्स है क्लियर हुए होंगे। तो हमारा टाइम यहीं पर समाप्त होता है। मॉक टेस्ट का एनालिसिस करा दिया करो, ठीक है, मैं देखता हूँ, ठीक है। तो आज के लेक्चर में जो हमारी क्लास है वो यहीं तक रहेगी। अ, अगर क्लास पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, साथ ही चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन या जो भी अपडेट्स है वो मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, और सबसे पहले इसके बाद हम लोग मिलेंगे कल, जहां पर 50 क्वेश्चन में आपको सीरीज करने वाला हूं। तो कल आप अपने आप को टेस्ट करने के लिए, चाहे आप कहीं से भी पढ़ते हो, टेस्ट करने के लिए एक बार अपने आप को जरूर आइएगा कितने प्रश्नों को आप कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।